Hello Everyone, इस वीडियो में हम सेखेंगे Annual Information Statement AIS Form को डाउनलोड करना AIS Form जो revised version है, 26 AIS Form का जो Income Tax Department ने लाँच किया हुआ है अभी recently लाँच किया है इसको, तो सबसे पहले जान लेते हैं कि हमारा Annual Information Statement AIS Form है क्या जो हमारा पहले 26 AIS Form होता था, उसमें हमें Major Deduction के बारे में ही Information मिलती थी लेकिन जो हमारा अब AIS Form launch हुआ है, Annual Information Statement वाला तो उसमें अब हमें और भी का Information देखने को मिलेगी इस वाले Form में जैसे Dividend से Related, Interest से Related जो Bank से में मिलता है FD के Interest से Related, Mutual Fund से Related, Stock से Related और Foreign Remittance से Related मतलब Pen से Related हमारी जो भी Information होगी वो इसमें अब सो करेगी तो अब इससे और भी असान हो जाएगा अपने Income Tax Return को File करना तो चलिए शुरू करते हैं AIS Form को Download करना तो उसके लिए सबसे पहले हम Browser को Open कर लेंगे Open करने के बाद हम Income Tax की New Website पे जाएंगे www.IncomeTax.gov.in इस पे जाने के बाद हम यहाँ पे Top Right Corner पे हमें Search के Left Side में का Icon दिख रहा होगा उस पे क्लिक कर लेंगे उस पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे Login कर लेंगे Login करने के बाद अब हमारे सामने इस टाइप का Page Open हो जाएगा तो हमें Top Right Corner पे जो 3 Lines दिख रही है उस पे क्लिक कर लेना है उस पे क्लिक करने के बाद अब हमें यहाँ पे Service वाले Tab पे क्लिक करना है इस पे क्लिक करने के बाद हमें सबसे नीचे Option दिखाई दे रहा है AIS का Annual Information Statement का तो उस पे क्लिक कर लेना है उसके बाद हमें यहाँ पर AIS पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर AIS पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर AIS पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर AIS पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ यहाँ पर डौडाउन से उसके बाद हमें दो अप्शन दिखाई दे रहे हैं, डाउनलोड करने के, या PDF की फोर्म में करना चाते हैं, या JSON की फोर्म में, तो हम PDF की फोर्म में डाउनलोड करना चाते हैं, तो डाउनलोड पे क्लिक कर लेंगे, तो हमारा form डाउनलोड हो चुका है तो एक बर इसको उपन कर लेते हैं उपन करने के लिए जो इसका पासवर्ड रहेगा वो हमारा pen card का नंबर और date of birth का combination रहेगा उसके बाद देख सकते हैं friends कि हमारा AIS form है वो उपन हो गया है झाल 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 झाल